कबीरदास जी का दोहा, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। भारतीय संस्कृति में शिक्षक यानी गुरु को भगवान से भी बढ़कर बताया गया है। गुरु हमारे जीवन में हमें ज़िंदगी का सार बताते हैं। वो सिखाते हैं कि कैसे हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं और इस ज्ञान को कैसे सदुपयोग कर सकते हैं। हमारे जीवन में माता पिता से भी ऊपर गुरु को दर्जा दिया गया है। ऐसे में शिक्षकों को राज्य स्तरीय पुरस्कार से सम्मानित करना वाकई उन तमाम शिक्षकों को न सिर्फ़ सम्मान देना है, बल्कि उनके अनूठे योगदान की सराहना भी करना है। शिक्षकों ने स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार किया है। बल्कि स्कूल के विकास के लिए भी उन्होंने अपना अहम योगदान दिया। इनकी वजह से सरकारी स्कूलों में बच्चों की संख्या बढ़ी, विभिन्न गतिविधियों में हिस्सा लेकर बच्चों ने पुरस्कार जीते और स्कूल में छुट्टी के बाद भी बच्चों को उन्होंने पढ़ाया, उनकी हर शंका का समाधान किया। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में कार्यरत 16 शिक्षकों को राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। 100 अंकों के आधार पर इक्यावन आवेदनों में से 12 शिक्षकों का चयन किया गया है। तीन शिक्षकों को सरकार की गठित राज्य चयन कमेटी ने चुना है। पाँच सितंबर को यानी शिक्षक दिवस पर राजभवन शिमला में शाम पाँच बजकर तीस मिनट पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर इन शिक्षकों को सम्मानित करेंगे। गजेंद्र सिंह ठाकुर का ज़िक्र करें तो उनका अनुकरणीय योगदान रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में अनुकरणीय योगदान के लिए कुल्लू ज़िले के बराड़ स्कूल के प्रिंसिपल गजेंद्र सिंह ठाकुर को भी राज्य शिक्षक पुरस्कार मिलेगा। अपने सेवा काल में मुख्य अध्यापक और प्रधानाचार्य के पद पर रहने के बावजूद स्कूलों में कक्षाएँ लेते रहे। वहीं चनौन में प्रधानाचार्य होते हुए नवीं और दसवीं कक्षा के बच्चों की कक्षाएँ उन्होंने स्कूल बंद होने के बाद भी गणित और विज्ञान के तौर पर ली। बात करेंगे चमन लाल की। ऊना ज़िले से इस साल संस्कृत विषय के अध्यापक चमन लाल को उनकी विशिष्ट सेवाओं के लिए राज्य स्तरीय पुरस्कार से नवाजा जाएगा। चमन लाल राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बसाल में तैनात हैं। निशिकांत शर्मा, राजकीय माध्यमिक पाठशाला लाड़ा म्यू टीजीटी नॉन मेडिकल के पद पर तैनात निशिकांत शर्मा ने 28 मई 1999 को राजकीय प्राथमिक स्कूल गागल शिकोर से बतौर जेबीटी अध्यापक के तौर पर सेवाएँ शुरू की थीं। इसके बाद खरेटी, धरोट और घड़ासर और वर्तमान में लाड़ा म्यू स्कूल में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। सुरेंद्र चौहान, जो कि पच्छाद क्षेत्र के सराहा निवासी हैं और सुरेंद्र सिंह को राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार से नवाजा जाएगा।
सुरेंद्र चौहान, जो कि वर्तमान में राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला सराहा में प्रधानाचार्य के पद पर अपनी सेवाओं को दे रहे हैं। उन्होंने हमेशा सामूहिक समन्वय स्थापित कर न सिर्फ स्कूल के प्रबंधन बल्कि शैक्षणिक माहौल को भी बेहतर बनाने का प्रयास किया है। और अब जिक्र करते हैं अक्षर लता की। बिलासपुर से स्टेट टीचर अवार्ड के लिए सदर खंड के राजकीय प्राथमिक पाठशाला कोटला की अध्यापिका अक्षर लता का नाम चयन हुआ है। अक्षर लता ने 2016 से अंग्रेजी माध्यम में कक्षाएं शुरू करवाई। उसके बाद स्कूल के लिए एलईडी दान कर स्मार्ट कक्षाएं शुरू की। उनके 25 साल के सेवाकाल के दौरान शिक्षा के क्षेत्र में सराहनीय योगदान के लिए उन्हें सम्मानित किया जा रहा है। रॉय सिंह रावत का जिक्र करते हैं। रॉय सिंह रावत कुपवी स्कूल में प्रवक्ता हैं और वे 25 सालों से शिक्षण कार्य कर रहे हैं। 5 सालों से अपने स्कूल का 100% परिणाम भी दे रहे हैं। कोरोना काल में बच्चों को ऑनलाइन कक्षाओं के लिए उन्होंने मोबाइल फोन देकर उनकी पढ़ाई में मदद की और वे मूलतः गांव डिब्बी तहसील कुपवी के रहने वाले हैं। अनुराधा राजकीय प्राथमिक पाठशाला हाजल में 16 सालों से समर्पण भावना से शिक्षण कार्य ने अनुराधा को राज्य स्तरीय शिक्षक पुरस्कार दिलवाया है। अनुराधा ने लगातार 5 वर्ष तक छात्र छात्राओं की एकाकी को राज्य स्तर पर पहला पुरस्कार दिलाया। एकांकी से समाज में फैली कुरीतियों को लेकर लोगों को जागरूक करने का कार्य किया, जिसके लिए उन्हें राज्यपाल के हाथों प्रशस्ति पत्र भी मिला है। सतीश कुमार घड़ाहट्टी वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला के प्रधानाचार्य सतीश कुमार ने विभिन्न स्कूलों में प्रिंसिपल के पद पर रहते हुए लगातार 10 सालों तक दर्जनों छात्र छात्राओं को नेशनल मीन्स कम मेरिट छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए तैयार किया और उन्हें छात्रवृत्ति दिलवाने में मदद की। और अब बात करेंगे हरीश कुमार की। सराय क्षेत्र की राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला धरोड़धार में कार्यरत शिक्षक हरीश कुमार पिछले 16 सालों से शिक्षा के क्षेत्र में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। वे गणित पढ़ाते हैं और 16 सालों में लगातार उनकी कक्षा में पढ़ने वाले विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम शत प्रतिशत रहा है। डीपी विनोद कुमार राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक बाल स्कूल भंगरोटू में कार्यरत 20 सालों से अध्यापन कार्य में हैं। वे अभी तक कई स्कूलों में अपनी सेवाएं दे चुके हैं और उनके नेतृत्व में कई स्कूलों की टीमों ने खेलकूद स्पर्धाओं में जीत हासिल की और पदक जीते हैं। शिक्षक संजीव कुमार वर्ष उन्नीस से शिक्षा के क्षेत्र में सेवाएं देने वाले पलाड़ स्कूल के शिक्षक संजीव कुमार ने कहा है कि उन्होंने भरोली जदीद स्कूल में स्थानीय लोगों को प्रोत्साहित करते हुए दो कंप्यूटर दान करवाकर कंप्यूटर शिक्षा की शुरुआत करवाई।
प्रगोड़ स्कूल में सेवाएं देते हुए उनके स्कूल को जिला स्तर पर प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। शिक्षा के साथ साथ वे बैडमिंटन में राज्य स्तर के कई खिलाड़ी भी दे चुके हैं। मोहन लाल शर्मा, हमीरपुर जिले की राजकीय प्राथमिक पाठशाला पल्लवी के जेबीटी शिक्षक मोहनलाल शर्मा भी राज्य स्तरीय पुरस्कार के लिए चयनित हुए हैं। वे बताते हैं कि जब उन्होंने ज्वाइन किया था तब स्कूल में 25 से कम विद्यार्थी थे और स्टाफ भी काफी कम था। सन 2013 से स्कूल में प्री प्राइमरी कक्षाएं और इंग्लिश माध्यम में पढ़ाई भी शुरू करवाई, जबकि प्रदेश सरकार ने वर्ष 2018 से आधिकारिक रूप से स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू करवाई हैं। स्कूलों के शिक्षकों की ही मेहनत है कि जिसके परिणाम स्वरूप आज स्कूल में विद्यार्थियों की संख्या 55 से ऊपर है। वाकई तो देखा आपने, शिक्षकों को राज्य स्तरीय पुरस्कार से सम्मानित करना प्रदेश के लिए काफी सम्मान और गर्व की बात है। इनसे इन तमाम शिक्षकों को भी प्रेरणा मिलेगी जो छात्रों के बेहतर भविष्य के लिए लगातार प्रयासरत है।